बॉलीवुड में खान्स के साथ काम करने के लिए एक्ट्रेस को लगता है कि अगर खान्स के साथ मौका मिल जाए तो उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता। बजरंगी भाईजान आपने सलमान खान के साथ छोड़ दी, जीरो फिल्म आपने शाहरुख खान के साथ छोड़ दी, क्यों? अभी पंगा ही तो है। सलमान खान शाहरुख खान को कौन मना करता है बॉलीवुड में?
अमीश जी, ऐसा नहीं है कि मैं, एक वक्त था जब मैं चाहती थी कि मैं इन सब के साथ काम करूं, लेकिन 10 साल का मेरा संघर्ष रहा है जब मुझे सबने डिसमिस किया, इसका कुछ नहीं होने वाला, अ, क्योंकि एक नॉर्मल सा जो फॉर्मेट होता था, आइटम सॉन्ग करो, दो गाने करो, कॉमेडी सीन, उसमें मैं फिट नहीं होती थी। तो जब मुझे वो काम नहीं मिला, मुझे एक अलग तरीके से सफलता मिली, चाहे क्वीन हो, तनु वेड्स मनु हो, मणिकर्णिका हो। एक मैंने एक महिला ने अपना एक वजूद पाया इस इंडस्ट्री में और ये इस जनता का मेरे लिए प्रेम रहा है। लोगों ने मेरी, लोगों की, फिर मैं क्यों किसी के साइड में खड़े होकर एक साइड रोल करूं, चाहे वो दो सीन में आइटम नंबर क्यों करूं? तो अगर नहीं तो, नहीं तो आपको क्या लगता है, आप इस तरह के उनके नाम उछाल के क्या प्रूव करना चाह रहे हैं?
शाहरुख खान के साथ भी, सलमान खान के साथ भी।
क्या, क्या कोई बड़े वो क्या है, वो क्या प्रूव करना चाह रहे हैं आप? शाहरुख खान के साथ भी, सलमान खान के साथ भी, तो क्या है वो, क्या है क्या वो, मुझे बताइए, एक्सप्लेन कीजिए क्या है वो।
देखिए बड़े, बहुत बड़े एक्टर हैं, मतलब आप भी बहुत बड़े एक्टर हैं, वो भी बहुत बड़े एक्टर हैं।
हाँ, तो आपने कहा ना आप भी बहुत बड़ी एक्टर, ठीक है यार, हम भी हैं ना।
तो, तो आप अभी आगे कभी कोई फ्यूचर में प्रोजेक्ट आए तब भी, तब आप सोचेंगे या नहीं सो, तब भी नहीं सोचेंगे?
ऐसा, ऐसा नहीं है, मैंने कोई भी आउट ऑफ, मैंने ऐसा नहीं किया कि मैं इस इंसान को नीचा दिखाऊं ये काम करके, नहीं, ऐसा नहीं किया। मुझे लगा आपको भी तो कभी ऐसा लग सकता है ना यार, हम अपने घर में अच्छे हैं, अपना हमें, हमें जो एक अस्तित्व मिला है, मेरी मेरी वजह से कल आने वाली बेटियों को भी एक ऐसा यार, एक महिला का भी अस्तित्व होता है। और आप लोग, आपको पता है कि ये जो हीरो लोग होते हैं ये महिलाओं को कितना शोषण करते हैं, आपको पता है? डिनर पे बुलाना, मैसेज करना, घर पे आ धमकना, आपको पता है ये सब। तो एक बेटी आगे जाके खड़ी हो रही है और कह रही है कि ये सब ठीक है, आप किसी के साथ में समय बिताना चाहते हैं, आपका प्रेम प्रसंग है, वो एक अलग बात है, लेकिन सबसे ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन जो है वो ये हीरोज करते हैं। तो अगर एक बेटी आगे आई है और ये अपने दम पर आगे आई है, तो क्या इतना आसमान गिर गया कि इनके साथ फिल्म छोड़ दी, उनके साथ फिल्म छोड़ दी, आपने ऐसा कैसे कर दिया?
अब आप किसी मूड में नहीं लग रही इनके साथ आगे भी कोई फिल्म करने के।
नहीं, मैं, मैं ये नहीं कह रही हूं कि चाहे मैंने हमेशा ही कहा है कि चाहे वो खान हो चाहे कुमार हो, मेरी जैसी पर्सनैलिटी, मुझे, मुझे कभी किसी से कोई दिक्कत नहीं हुई है, और जिनसे हुई है वो सबने देखा है, वो मुझे जेल में डालने की कोशिश की, चाहे इन्होंने मिलकर जो भी करने की कोशिश की। लेकिन मैं ये जानती हूं कि जिस तरह से अगर आज हम देखते हैं कि चाहे वो कलकत्ता में रेप केस हो, चाहे मुझे खुलेआम रेप करने की धमकियां, हम जानते हैं कि हम महिलाओं की इज्जत नहीं करते हैं और फिल्म इंडस्ट्री भी कोई डिफरेंट नहीं है।
आज कॉलेज में दो चार लड़के खड़े होते हैं और महिलाएं जाती है तो वो उनकी बॉडी को लेकर, उनके पार्ट्स को लेकर कमेंट करते ही हैं और फिल्म हीरो भी डिफरेंट बिल्कुल नहीं है, वो भी वैसे ही हैं। लड़की आई तो मतलब एक तरह से हम जानते हैं कि
बॉलीवुड में खान्स के साथ काम करने के लिए एक्ट्रेस को लगता है कि अगर खान्स के साथ मौका मिल जाए तो उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता। बजरंगी भाईजान आपने सलमान खान के साथ छोड़ दी, जीरो फिल्म आपने शाहरुख खान के साथ छोड़ दी, क्यों? अभी पंगा ही तो है। सलमान खान शाहरुख खान को कौन मना करता है बॉलीवुड में?
अमीश जी, ऐसा नहीं है कि मैं, एक वक्त था जब मैं चाहती थी कि मैं इन सब के साथ काम करूं, लेकिन दस साल का मेरा संघर्ष रहा है जब मुझे सबने डिसमिस किया, इसका कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि एक नॉर्मल सा जो फॉर्मेट होता था, आइटम सॉन्ग करो, दो गाने करो, कॉमेडी सीन, उसमें मैं फिट नहीं होती थी। तो जब मुझे वो काम नहीं मिला, मुझे एक अलग तरीके से सफलता मिली, चाहे क्वीन हो, तनु वेड्स मनु हो, मणिकर्णिका हो। एक मैंने एक महिला ने अपना एक वजूद पाया इस इंडस्ट्री में और ये इस जनता का मेरे लिए प्रेम रहा है। लोगों ने मेरी, लोगों की, फिर मैं क्यों किसी के साइड में खड़े होकर एक साइड रोल करूं, चाहे वो दो सीन में आइटम नंबर क्यों करूं? तो अगर नहीं तो नहीं तो आपको क्या लगता है, आप इस तरह के उनके नाम उछाल के क्या प्रूव करना चाह रहे हैं?
शाहरुख खान के साथ भी, सलमान खान के साथ भी।
क्या क्या कोई बड़े वो क्या है, वो क्या प्रूव करना चाह रहे हैं आप? शाहरुख खान के साथ भी, सलमान खान के साथ भी, तो क्या है वो, क्या है क्या वो, मुझे बताइए, एक्सप्लेन कीजिए क्या है वो।
बड़े, बहुत बड़े एक्टर हैं, मतलब आप भी बहुत बड़े एक्टर हैं, वो भी बहुत बड़े एक्टर हैं।
हाँ तो आपने कहा ना आप भी बहुत बड़ी एक्टर, ठीक है यार, हम भी हैं ना।
तो, तो आप अभी आगे कभी कोई फ्यूचर में प्रोजेक्ट आए तब भी, तब आप सोचेंगे या नहीं सो, तब भी नहीं सोचेंगे?
ऐसा ऐसा नहीं है, मैंने कोई भी आउट ऑफ, मैंने ऐसा नहीं किया कि मैं इस इंसान को नीचा दिखाऊं ये काम करके, नहीं, ऐसा नहीं किया। मुझे लगा आपको भी तो कभी ऐसा लग सकता है ना यार, हम अपने घर में अच्छे हैं, अपना हमें हमें जो एक अस्तित्व मिला है, मेरी मेरी वजह से कल आने वाली बेटियों को भी एक ऐसा यार, एक महिला का भी अस्तित्व होता है। और आप लोग, आपको पता है कि ये जो हीरो लोग होते हैं ये महिलाओं को कितना शोषण करते हैं, आपको पता है? डिनर पे बुलाना, मैसेज करना, घर पे आ धमकना, आपको पता है ये सब। तो एक बेटी आगे जाके खड़ी हो रही है और कह रही है कि ये सब ठीक है, आप किसी के साथ में समय बिताना चाहते हैं, आपका प्रेम प्रसंग है, वो एक अलग बात है, लेकिन सबसे ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन जो है वो ये हीरोज करते हैं। तो अगर एक बेटी आगे आई है और ये अपने दम पर आगे आई है तो क्या इतना आसमान गिर गया कि इनके साथ फिल्म छोड़ दी, उनके साथ फिल्म छोड़ दी, आपने ऐसा कैसे कर दिया?
अब आप किसी मूड में नहीं लग रही इनके साथ आगे भी कोई फिल्म करने के।
नहीं, मैं मैं ये नहीं कह रही हूं कि चाहे मैंने हमेशा ही कहा है कि चाहे वो खान हो चाहे कुमार हो, मेरी जैसी पर्सनैलिटी, मुझे मुझे कभी किसी से कोई दिक्कत नहीं हुई है और जिनसे हुई है वो सबने देखा है, वो मुझे जेल में डालने की कोशिश की, चाहे इन्होंने मिलकर जो भी करने की कोशिश की। लेकिन मैं ये जानती हूं कि जिस तरह से अगर आज हम देखते हैं कि चाहे वो कलकत्ता में रेप केस हो, चाहे मुझे खुलेआम रेप करने की धमकियां, हम जानते हैं कि हम महिलाओं की इज्जत नहीं करते हैं और फिल्म इंडस्ट्री भी कोई डिफरेंट नहीं है। आज कॉलेज में दो चार लड़के खड़े होते हैं और महिलाएं जाती है तो वो उनकी बॉडी को लेकर, उनके पार्ट्स को लेकर कमेंट करते ही हैं और फिल्म हीरो भी डिफरेंट बिल्कुल नहीं है, वो भी वैसे ही हैं। लड़की आई तो मतलब एक तरह से हम जानते हैं कि।